DD Kisan, बदलते भारत की शान।
नमस्कार, बहुत स्वागत। दूरदर्शन किसान देख रहे हैं आप और मैं हूं आपके साथ राधिका चौधरी। आज आपका स्वागत करते हैं जिला कुल्लू, गांव तरगाली। यहाँ पर बात करेंगे प्राकृतिक खेती और आज बात करेंगे प्राकृतिक खेती को हमारी महिलाएं बढ़ावा दे रही हैं, उसमें कई प्रकार की खेती कर रही हैं। साथ ही साथ बात करेंगे मिश्रित खेती, बहुफसलीय खेती, एक खेती के साथ कई अलग अलग प्रकार की खेती करते हुए हमारे किसान नजर आ जाएंगे। तो चलिए आज की प्राकृतिक खेती का आप भी हिस्सा बनिए, तरगाली गांव तक का सफर तय करते हैं। तो चौपाल चर्चा में पहुंच चुकी हूं। तरगाली वासियों का बहुत स्वागत, एक बार तालियों से भाई अपने आप का स्वागत कर दीजिएगा। क्या बात है, बहुत धन्यवाद। तरगाली गांव कुल्लू का है, जैसा हमने आपको बताया था, और प्राकृतिक खेती पर बात करेंगे। किसान महिलाएं तो है ही है, हमारे साथ विभाग भी बैठा हुआ है। चलिए विभाग से जानते हैं कि किस प्रकार से प्राकृतिक खेती को यहाँ पर बढ़ावा दिया जा रहा है और अगर महिलाओं को समस्या आती है इस खेती में तो समाधान क्या होता है। जी सर नमस्कार।
नमस्कार जी, मेरा नाम पी आर भाटिया है और मैं यहाँ पे बंजार ब्लॉक में प्राकृतिक खेती खुशहाल किसान योजना के तहत भी विकास खंड के रूप में काम कर रहा हूँ। तो यहाँ पे जो है दो खेती 2018 से शुरू हुई थी। तो यहाँ पे सबसे पहले जो हमने इस तरगाली गांव में एक डेमोन्स्ट्रेशन लगाया था, जिससे कि हमने प्राकृतिक खेती की शुरुआत नीता जी के खेत से की थी। तो उनकी ही इस सौजन्य से आज जो है पूरा गांव इस प्राकृतिक खेती, खेती के साथ जुड़ा हुआ है। और हम अपने विभाग की तरफ से जो है इन लोगों को जैसे देसी गाय के ऊपर सब्सिडी, ड्रम जिसको प्लास्टिक के ड्रम होते हैं उसमें सब्सिडी दे रहे हैं, विभाग जो अस्सी परसेंट सब्सिडी देता है। और जैसे सीड वगैरह उनको सब्सिडाइज सब कुछ मिलता है। और जी जो भी हमारे प्राकृतिक खेती खुशहाल किसान योजना के तहत जो स्कीमें आती है उसके लिए इनको हम भरपूर फायदा देते हैं इनको। और इस गांव को हमने एक मॉडल विलेज के रूप में चुना हुआ है। पूरा गांव जो है प्राकृतिक खेती के साथ जुड़ा हुआ है। बेशक लोग अपने थोड़े किचन गार्डन में शुरू करें, फिर धीरे धीरे जो है इन्होंने आगे उस खेती को बढ़ा के जो अपने और सौजन्य से कर रहे हैं।
ठीक है, मैं आपके पास फिर लौट कर आऊंगी। पहले हम हमारी किसान महिलाओं से बात कर लेते हैं। जी आप खड़े होइए।
नमस्कार जी, क्या नाम है आपका?
नमस्कार जी। निर्मला।
निर्मला। अच्छा, पहले जो खेती करते थे और आज जो करते हैं उसमें कितना बदलाव आ गया है?
बहुत ज़्यादा बदलाव।
कैसा बदलाव
पहले तो सिर्फ गेहूँ चा वो ये धान की खेती होती थी, मक्की की खेती होती थी।
है?
अब तो सेब भी फिर वो सब्जियाँ वगैरह टमाटर टमाटर लगाते हैं, तो इससे तो बढ़ावा ही होना ना।
हम्म। अच्छा, सब्जियां लगा।
पट्टू है, इसे पट्टू कहते हैं। ये हमारे कुल्लू का लोकल ड्रेस है।
अच्छा अच्छा, कुल्लू का और क्या क्या फेमस है
जी। कुल्लू का शॉल फेमस है, टोपी फेमस है और हमारा सबसे ज़्यादा पट्टू फेमस है।
और खाने में?
खाने में सिड्डू, सिड्डू सबसे फेमस है।
जी। अच्छा, ये बताइए प्राकृतिक खेती कब से कर रहे हैं?
मैम हम दो तीन साल से कर रहे हैं।
उससे पहले क्यों नहीं कर रहे थे?
तब पता नहीं था, तब ऐसे ही करते थे, खाद वगैरह डालते थे। अब किचन गार्डन से शुरू हो रही है।
तो क्या क्या आपके किचन में है?
जैसे मटर हुए, प्याज हुए, पालक हुआ, सरसों हो गई, अब टमाटर वगैरह इसमें भी इसमें भी आ रहे हैं। इसमें अभी तक तो वही चली है, खाद वगैरह मिक्स करते थे, पर अब नहीं, अब अब धीरे धीरे कम कर रहे हैं इसको।
जितने आपने नाम गिनवाए हैं, पहले ये बाजार से लाते थे
हाँ मैम।
तो वो पैसा बच गया है, खाद का पैसा भी बच गया है।
हाँ जी मैम। जी मैम।
अच्छा, विभाग क्या मदद करता है?
काफ़ी जानकारी भी देते हैं और हमें बीज भी देते हैं और मतलब जो भी आता है उनके पास हमें बोल देते हैं और इसकी जानकारी हमें अनीता मैम से मिलती है।
अच्छा, बैठिए, बहुत धन्यवाद जी।
जी मैम।
आप भी खड़े होइए। नमस्कार, क्या नाम है आपका?
नमस्कार राधिका जी। और चंपा नेगी।
प्राकृतिक खेती की बात करें तो पहले वाली खेती और आज की जो खेती है इसमें फर्क क्या है?
पहले हम खाद वगैरह डालते थे, यूरिया डालते थे, लेकिन हमने वो धीरे धीरे बंद कर दिया। अब कोशिश कर रहे हैं कि यही डालें, जीवामृत हुआ, गोबर का गोबर की खाद हुई, ये चीज़ें खुद बना रहे हैं। जैसे खुद बनाते हैं, इन्हीं से ट्रेनिंग लेते हैं अनीता दीदी से।
कैसे बनाते हैं खाद? हाँ हाँ।
हाँ, यहीं पर जो गाय के गाय के गौमूत्र होता है उससे जीवामृत उसमें उसका बनाते हैं।
हम्म हम्म। अच्छा, यहाँ पे खेती है जो है सीढ़ी नुमा है या प्लेन में?
प्लेन में हमारी।
प्लेन में है।
हाँ जी।
क्या क्या लगाया आपने?
हमने मटर लगाए हैं, मटर अब टमाटर लगा दिए, फिर फल फ्रूट भी है, सेब वगैरह, अनार।
बिल्कुल जहर नहीं डालते?
नहीं, अब कोशिश कर रहे हैं धीरे धीरे कम कम करने की। वैसे थोड़ा बहुत डालते थे पहले शुरू में, अब कम कर दिया अब।
हाँ हाँ। अच्छा, तो मार्केट में जो हम जहर डाल के बोते थे और आज पूरा देसी ऑर्गेनिक, तो भाव ज़्यादा इसका मिलता था या उसका?
हम्म, रेट तो बराबर ही है, उतना ही है।
अच्छा, तो फिर फ़ायदा क्या करने में?
फ़ायदा ही अपने लिए कि कोई बीमारी नहीं आएगी इससे, नहीं तो यूरिया से स्प्रे से कई बीमारियाँ आ रही है फल फ्रूट में, सब्जियों में, इससे थोड़ा फ़ायदा हो रहा है ये।
हम्म हम्म।
हाँ जी।
काफ़ी जानकार है आप कि फ़ायदे की ज़रूरत नहीं है लेकिन बीमारियों से बच सकते हैं।
जी वो हाँ जी ठीक।
जी। अच्छा, यहाँ से आपको मार्केट लेके जाना है मटर, तो क्या भाव मिलता है?
मटर चालीस रुपये किलो।
आपसे चालीस जाता है।
हाँ जी, हमारे से चालीस।
टमाटर?
टमाटर भी ऐसे ही कोई रेट देखकर कभी तीस भी, कभी चालीस भी, कभी पचास भी जाते हैं देख देख कर, कभी कभी तो दस रुपये भी।
हम्म। अच्छा, तो बदलते रहता है भाव।
<laughs> वो कोई पता नहीं है, रेट तो बदलता रहता है, सेम रेट नहीं है अभी, अलग अलग नहीं।
अच्छा ठीक है, बैठिए, बहुत धन्यवाद जी। आपसे भी मैं पूछूंगी जी, सब आप ही की तारीफ कर रहे हैं। नमस्कार, अच्छा, सब आपको कह रहे हैं कि अनीता दीदी से सीखते हैं, तो आप कोई एक्सपर्ट्स हैं, कोई अधिकारी हैं, क्या करती हैं आप?
नमस्कार जी। मेरे जो हम प्रोडक्ट बनाते हैं देसी गाय के गोबर गोमूत्र से हम जो प्रोडक्ट बनाते हैं, मेरे संसाधन भंडार का काम है, खेती में काम करते हैं। जैसे तो हम प्रोडक्ट जो बनाते हैं तो मेरे से जो दवाइयाँ वगैरह लेते हैं और उस खेत में डालते हैं। तो धीरे धीरे गांव वाले शुरू करे, शुरू में किचन गार्डन से शुरू किया, अब एक बीघे में शुरू करे, जैसे बढ़ा रहे अपनी, मतलब जो जिसमें खर्चा हमारा कम हो और लाभ ज़्यादा होता है।
जी।
हाँ जी।
अनीता जी, खेती तो सदा से करते आए हैं, लेकिन आपको प्राकृतिक खेती की जानकारी कहाँ से मिली?
तो हमारे जो राजेश्वर पाल जी, हमारे जो आजकल वाइस चांसलर नौनी में है यूनिवर्सिटी में, तो वो, वो सबसे पहले उन्होंने मीटिंग बंजार ब्लॉक में की और उन्होंने तो हम विभाग के सहयोग से ही हमने सबसे पहले हमने कैंप लगाया ब्लॉक में, तो विभाग वालों विभाग के सहयोग से ही हमने पहले किचन गार्डन का काम शुरू किया। और जो आत्मा प्रोजेक्ट है हमारा, जो बीटीएम पुष्पराज जी है, तो इन्होंने हमें मतलब पहले किचन गार्डन से जानकारी दी, जो फसल आती है जैसे उर्वरक पैदावारी अच्छी हो रही है, तो उसके बाद मैंने बड़े स्तर पर जैसे यहाँ वाला खेत तीन बीघे में मैंने एक मॉडल तैयार किया, तो इसमें मैंने मिश्रित खेती भी की है, मुख्य फसल मैंने सेब लगाई है और सह फसल में आठ से दस फसलें लेती हूँ और इससे हमें बहुत फ़ायदा है और इससे मैं खर्चा भी कम है और लाभ ज़्यादा है। तो इससे हमें स्वास्थ्य का भी बहुत ख्याल अच्छा हो गया, मतलब स्वास्थ्य भी हमारा ठीक रहता है और खर्चा भी कम हो गया है।
जी।
हाँ जी।
अच्छा, आसपास की महिलाएं जब आपसे पूछने आती हैं कि देसी खाद कैसे बनाएं, चाहे वो जीवामृत हो गया, धन जीवामृत हो गया है, केचुआ खाद हो गया, केचुआ खाद बनती है?
हाँ जी, कैंचो नहीं, इस इसकी जगह हम गंजे बनाते हैं, जैसे कैंचो कैंचो खाद नहीं बनाते।
अच्छा, केंचुआ खाद नहीं बनाती। कोई बीमारी लग जाती है तो उसमें छिड़काव किसका होता है?
उसमें हमने दस पानी अर्क बनाते हैं, दस प्रकार की पत्तियां, कड़वी पत्ती होती है, तो उसे हम छः महीने पहले बना के रखते हैं दस पानी अर्क, और अग्नि अस्त्र बनाते हैं इसका और इसका छिड़काव करते हैं हम।
अच्छा।
हाँ जी।
जी, बैठिए, बहुत धन्यवाद जी। आप भी खड़े हो जाइए। नमस्कार, क्या नाम है आपका?
नमस्कार जी, मेरा रामलता।
रामलता। महिलाएं नौकरी करती हैं यहाँ?
करती है जी, कुछ कुछ करती है, कुछ घर में खेती बाड़ी का काम करती है जी।
अच्छा, कुछ कुछ करती है? हम्म। अच्छा, खेती बाड़ी सदा से करते आए आप?
हाँ जी,
पहले वाली खेती और आज की खेती में कुछ फर्क है क्या?
फर्क है जी। पहले तो गेहूँ और मक्की बेचते थे, दो ही फसलें।
हम्म।
अब तो बहुत जैसे सब्जी वगैरह लगाते हैं, मटर लगाते हैं, टमाटर, प्याज वगैरह सब कुछ लगाते हैं।
अच्छा, आप लोगों का कोई महिलाओं का ग्रुप बना हुआ है?
हाँ जी, हमारे ग्रुप का जी, हमारे ग्रुप का नाम है जय माँ गौरी।
क्या नाम है? हाँ। जी।
हाँ जी।
क्या होता है उस ग्रुप में?
उसमें हम जैसे दस ग्यारह महिलाओं का ग्रुप है हमारा ना जी, तो उसमें जैसे पर मंथ में एक एक महीने में जैसे वो पैसे इकट्ठे करती हूँ तो फिर उसमें वो जमा रखने बैंक में, किसी को जैसे ज़रूरत होती है उनको दे देने, कुछ और सामान वगैरह लेना होगा, किसी ने कुछ लेना होगा, किसी ने जैसे पैसे ब्याज पे लेते हैं तब वो पैसे फिर जमा ग्रुप में ही करने, उससे अपना काम वगैरह चलाते हैं।
हम्म। अच्छा, घर में जैसे शादी आ गई है तो सब मिलके सहयोग करते हैं और फिर वो पैसा लिया वो वापस लौटा दो।
किसी का जैसे सहयोग करते हैं जी मिलके। हाँ जी, वापस जमा करते फिर बैंक में ही रखते जमा।
अच्छा, ये तो बड़ा अच्छा है।
हाँ जी।
ये कब से शुरू किया ये काम?
ये किया जी काफ़ी हो गए, तीन चार साल हो गए।
अच्छा, तीन चार साल हो गए।
हाँ जी।
अधिकारी आते हैं आपके बीच?
हाँ जी।
कौन कौन आता है?
जैसे बीच बीच में आते मीटिंग वगैरह करवाते और मतलब जब जब फसलें लगानी होगी तो तब बीज भी देते हैं हमारे को और मीटिंग भी हो जाती है।
हम्म जी, बैठिए, बहुत धन्यवाद।
जी।
एक सवाल और मैं आपसे करूंगी सर, अगर आ, खेत में कीड़ा लग जाता है, फंगस लग जाता है और बहुत आम है कि सब्जियों में आ, बीमारी होना, क्या समाधान है उसके लिए?
तो इसमें समाधान है, हमारी देसी गाय की जो खट्टी लस्सी होती है उसका इसके ऊपर कंट्रोल करता है। जो खट्टी लस्सी है फंगस के रिलेटेड है, तो इसमें हम खट्टी लस्सी का सौजन्य से करते हैं कि खट्टी लस्सी इसमें उपयोग करें।
तो महिलाएं इतनी जागरूक हो गई हैं कि वो स्मार्टफोन चलाती है सारी महिलाएं,
सारी महिला स्मार्टफोन खानी चाहिए आजकल
एक मैसेज में सबके पास पहुंच जाती है चीज़ें।
सब पहुँच जाती है, क्योंकि हमने इसमें एक ग्रुप व्हाट्सएप ग्रुप भी बनाया हुआ है ना, उसमें हम जो भी इनको प्रॉब्लम आती है ये आपस में शेयर कर उस ग्रुप में, तो हम भी इनको दे देते हैं फिर कि इसमें ये चीज़ करो, इसमें की नहीं भी फिर भी नहीं, नहीं पता लगा तो हम डोर डोर खुद भी आते हैं इस गाँव में।
हाँ हाँ। तो देखिए, इतना समय आप लोगों के पास भी नहीं कि हर घर जा पहुंचे, तो कोई समस्या ये व्हाट्सएप के जरिए फोटो खींच के भेजे, वीडियो बनाकर भेजे, तो उसका समाधान फोन पे हो जाता है।
फ़ोन पर हो जाता है जी उसका समाधान। फिर भी अगर नहीं हो तो खुद भी हम आ जाते हैं यहाँ पे और वहाँ पे इनका समाधान करते हैं कि बीमारी है जी।
ठीक है, बैठिए, बहुत धन्यवाद जी। जहाँ अधिकारी इतने तत्पर हो घर टू घर जाकर, यानी कि डोर टू डोर जाकर और फोन के माध्यम से स्मार्ट बना रहे हैं हमारे किसानों को, और यही है स्मार्ट भारत की स्मार्ट तस्वीर। वक्त हो गया एक छोटे से ब्रेक का, ब्रेक के बाद फौरन हाजिर होता है, आप कहीं मत जाइए।
कहां होगी बारिश? किस जगह पड़ेगी बर्फ? कहां रहेगा कोहरा? कैसा रहेगा तापमान? पर्यटन स्थलों पर क्या रहेगी मौसम की स्थिति? जानने के लिए देखिए मौसम खबर रोजाना शाम साढ़े सात बजे सिर्फ DD Kisan पर।
ब्रेक के बाद बहुत स्वागत। पहाड़ों से चौपाल चर्चा चल रही है और इतनी खूबसूरती के साथ एक खूबसूरत तस्वीर इन घने बादलों के बीच, इन घनी पहाड़ियों के बीच हमारी सुंदरता देखिए महिलाओं की, इस पहनावे के साथ पूरे हिमाचल की तस्वीर को पेश कर रही हैं। अब सवाल करूंगी कि प्राकृतिक खेती किस तरह से हमारी महिलाएं कर रही हैं। जी नमस्कार जी, क्या नाम है आपका?
नमस्कार जी, मेरा नाम सीता देवी है।
अच्छा, सीता देवी। यहाँ पे नाम सबके बड़े प्यारे होते हैं, सीता देवी, पूजा देवी है, अनीता देवी। अच्छा, इसके पीछे देवी क्यों लगता है?
देवी ये हमारी हिमाचल की महिलाओं की एक पहचान है। नाम के पीछे कुछ न कुछ लगाया जाता है। कोई नेगी लगा, जैसे नीता नेगी ने अनीता नेगी लगाया है। हमारे देवी पहले बुजुर्गों द्वारा बोला गया है पहले से।
अच्छा, मिलेट्स लगाते हैं आप?
हाँ जी, मिलेट्स का काम मैं करती हूँ।
आप मिलेट्स में कौन कौन से मिलेट्स हैं आप?
हाँ जी, मिलेट्स में जैसे कोदा, कंगनी, बाजरा, चौलाई, ऐसे ऐसे अनाज और है भी बहुत सारे, ये चार पांच मैक्सिमम हम कर रहे हैं यूज़। कुछ का तो हमें पता भी नहीं है अभी। <laughs> हाँ जी,
अच्छा, कोदो कंगनी हो गई है, बाजरा हो गया है, ये सब आप लोग खाते हैं रागी?
हाँ जी, खा रहे हैं। पहले तो पता भी नहीं था, लेकिन अब इसमें बता रहे हैं, हमारे विभाग वाले भी बताते हैं, आते हैं, कैंप्स लगाते हैं, बीज वगैरह बांटते हैं हमारे गांव में। तो अब पता भी लग रहा है, अब बिजाई भी कर रहे हैं हम और बना भी रहे हैं। कोदों से हम ये बिस्किट, बर्फ़ी वगैरह सब बनाए, मैंने खुद भी बनाया और मैंने स्टॉल भी लगाया इसमें।
क्या बात है, अब आपको मालूम है स्टॉल कहाँ लगाया आपने?
हाँ जी, स्टॉल लगाए थे हमने यहाँ साथ लगते एक गांव लगता है आगे, तो उसमें मैं खुद बना के लेके गई थी बर्फ़ी, बिस्किट, लड्डू वगैरह। सर को पता भी है, हमारे विभाग वालों को।
तो डिमांड थी, लोगों ने खरीदा?
हाँ जी मैम जी, खरीदा लोगों ने और आगे के लिए मुझे बोल रहे थे कि आप एक दुकान डालिए, इसका एक बहुत इसमें काम करना है। मैं बोली ठीक है तो करेंगे, सोचेंगे इसके बाद। अभी सोच रहे हैं, लेकिन किया तो नहीं, थोड़ा थोड़ा कर रही हूँ स्टार्ट।
चलिए, विभाग और अनिता जी आपकी काफ़ी मदद कर रही हैं। आप बहुत जल्द एक अच्छी सी दुकान लगाएं, बैठ जाइए। और आपको कहीं ना कहीं देखिए मिलेट्स वालों को दिल्ली भी बुलाया जाता है, तो मैं चाहूँगी कि आपको दिल्ली भी बुलावा भेजे। नमस्कार, आपकी उम्र बहुत होगी, कितनी हो गई उम्र?
नमस्कार, मैं ना बुंगरी।
अच्छा, नाम भूंगड़ी?
हाँ बुंगरी।
हाँ ठीक है, मुंगरी।
हाँ
अरे गलत नहीं पढ़ना है मैडम,
बुंगरी देवी।
भूंगरी देवी, ठीक है। फिर से नाम क्या है?
बुंगरी देवी।
भूंगरी देवी।
हाँ उम्र
अच्छा, कितनी उम्र होगी आपकी? सौ पार कर गए आप?
नहीं जी, पचहत्तर छहत्तर साल।
अच्छा, सत्तर अस्सी के आसपास है।
हाँ,
प्राकृतिक खेती करते हैं आप भी?
वो खेती
अच्छा अम्मा, आप बताइए, अस्सी साल की उम्र के आसपास है, पहले कैसी खेती होती थी और आज कैसी है? आज अच्छी हो रही है?
अच्छी है, अच्छी है,
पानी की सुविधा है और बिजली, सड़क, सड़क भी है।
अच्छी।
ठीक है, बैठ जाइए। अम्मा को ज़्यादा परेशान नहीं करना है क्योंकि उम्र ज़्यादा है इनकी। आप खड़े हो जाइए।
नमस्कार जी, क्या नाम है आपका?
नमस्कार जी। हेमा देवी।
हेमा देवी। अच्छा हेमा जी, समस्याएं बहुत होती होगी पहाड़ों में। सबसे ज़रूरी होता है पानी, सबसे ज़रूरी होता है बिजली, और तीसरा हो जाता है आपके घर घर सड़क पहुंचना। ये तीनों चीज़ें हैं।
अरे सब कुछ है जी।
हाँ, आप लोग जो लगाते हैं मोटा अनाज, अगर उसका खान पान करें तो बीमारी कम होगी।
हाँ जी।
बैठ जाइए, बहुत धन्यवाद जी। अब जागरूक होना पड़ेगा हमारी महिलाओं को, क्योंकि आपको ही पूरे देश को संभालना है। नमस्कार जी।
नमस्कार जी।
अच्छा, आपके कंधों पर बड़ी जिम्मेदारी होती है, घर संभालना होता है, बच्चों को, पतिदेव को देखना पड़ता है, उसके बाद खेतों को भी देखना होता है, सारा काम आप ही को करना होता है। नाम क्या आपका?
मेरा नाम रीना देवी है।
अच्छा रीना जी, प्राकृतिक खेती की सब लोग बात कर रहे हैं, आप अभी पुरानी वाली खेती में हैं या प्राकृतिक खेती?
मिक्स करते हैं थोड़ी बहुत।
मिक्स।
हाँ, पहले ज़्यादा करते थे, अब थोड़ा थोड़ा कम करके अब
ज्यादा का मतलब पहले जहर ज्यादा डालते थे।
हाँ, अब कम करने की कोशिश करते हैं हमेशा।
अच्छा, आपको मालूम है जहर ज्यादा देने से मिट्टी खराब हो जाती है?
हाँ जी, बिल्कुल, मिट्टी बहुत ज़्यादा ख़राब हो रही है। इससे पहले जैसे लहसुन बेचते थे उसमें भी कुछ दवाइयाँ वगैरह डाली तो मिट्टी बिल्कुल ख़राब हो जाती। अब हम थोड़ा कम करने की कोशिश कर रहे हैं, इस तरह प्राकृतिक खेती करें।
अच्छा, पानी की बात हो गई कि हो रहा है यहाँ पे, खाद बीज कहाँ से मिलता है?
खाद बीज हमारे को ये एग्रीकल्चर वाले कुछ देते हैं, कुछ बाजारों से आता है, इस तरह कुछ खरीद के ले आते हैं हम इस तरह।
अच्छा, एग्रीकल्चर जो विभाग है आपका मदद करता है?
हाँ जी, बिल्कुल करता है।
ठीक है, बैठिए, बहुत धन्यवाद जी। विभाग अगर मदद कर रहा है तो आप बहुत बेहतर खेती कर सकते हैं। क्या नाम है आपका?
कला की।
अच्छा, इतना मुस्कुरा क्यों रही पहले ये बताइए। या तो खेती में ज़्यादा फायदा है या फिर ज़्यादा नुकसान हो गया, फायदा है कि नहीं है?
अब है फायदा पहले से बाग बगीचे लाए, सब्जियां लगाई, तब कर पहले हाँ गेहूँ और मक्की वही दो चीज़ें होती थी।
अच्छा अच्छा, ये कैसे बदलाव कैसे आया?
हम्म। अब आया है धीरे धीरे।
धीरे धीरे, यानी समय के साथ बदलाव हुआ है।
हाँ जी। हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी, हाँ।
अच्छा, पहले वाली जो समस्याएं थी, पानी का है, खेती बाड़ी होती है आपके परिवार में?
यस मैम, होती है।
क्या होता है खेतों में?
टमाटर लगाते हैं, सेब लगाए हैं, पलम बगीचा है।
अच्छा, पहले के मुकाबले महिलाएं कितनी जागरूक हो गई है?
काफ़ी अब तो बहुत फ़र्क है।
जैसे पहले क्या था?
पहले उतना पैसे की भी कमी थी और मतलब पैसों के हिसाब से जो सब्जियां बेचते उतना नहीं हो पाता था। अब तो हर लेडी इंडिपेंडेंट बन रही है।
पढ़ाई करती हैं आप?
हाँ जी, आंगनबाड़ी वर्कर हूँ।
क्या जॉब करती हैं आप? अच्छा, आप आंगनबाड़ी वर्कर हैं। तो आंगनबाड़ी में हो जाता है कि बच्चों को पौष्टिक आहार दिया जाए, क्या पौष्टिक आहार देते हैं आप लोग?
दलिया देते हैं, खिचड़ी देते हैं,
हम्म,
बिस्किट देते हैं, न्यूट्रीमिक्स सब चीज़ें मिला के जिसमें जो गेहूं से बनी होती है हर चीज़ उसमें पौष्टिक होती है।
बच्चे पहुंचते हैं?
हाँ जी,
कितना दूर है यहाँ से?
बच्चे नज़दीक के ही आते हैं।
आपकी आंगनबाड़ी कहाँ है?
मेरी दूर है काफ़ी यहाँ से,
हाँ, तो नाम बताइए, किस गांव में?
म्यार गांव में।
हाँ ठीक है, इतना रुक के नहीं बोलना है।
हाँ जी,
यानी मेहार गांव यहाँ से कितना दूर है वो गांव?
बीस किलोमीटर।
20 किलोमीटर। देखिए, 20 किलोमीटर से भी आप चौपाल चर्चा में आई है, ये जानकारी लेने के लिए क्या होगा।
हाँ जी,
अच्छा, बदलाव के लिए और क्या ज़रूरी है, क्योंकि आप पढ़ी लिखी हैं, आंगनबाड़ी वर्कर हैं, तो आपको क्या लगता है कि इन पहाड़ों में और क्या बदलाव होना चाहिए?
जो भी नई नई तकनीकें आती है वो डिपार्टमेंट के द्वारा गांव में कैंप लगने चाहिए ताकि लोगों को सीख मिल सके, पता लगे कि कैसे कृषि की जाती है, नई नई टेक्निक।
बैठिए, बहुत धन्यवाद। और भी हमारे यहाँ पर किसान भाई है जी, आप खड़े हो जाइए। जी, क्या नाम है आपका?
मेरा रिंकू कुमार।
अच्छा रिंकू जी, हिमाचल प्रदेश से है आप?
जी बिल्कुल। मैं
आपका हिमाचल कितना बदल गया है पहले के मुकाबले?
जी अब तो पहले से ज़्यादा इसमें डेवलपमेंट हो गई है, क्योंकि पहले कनेक्टिविटी कम थी, रोड कम थे, तो अब तो दूर दराज इलाकों में रोड तो है ही है, साथ में बिजली भी आ गई है। तो उसी के हिसाब से अगर देखा जाए तो पहले स्कूल एजुकेशन वगैरह स्कूल कम थे तो इतनी वो था नहीं, तो अब स्कूल भी काफ़ी हद तक आ चुके हैं पहाड़ों में भी, तो उसमें मतलब हर जगह से डेवलपमेंट हो रही है अगर देखा जाए तो।
पहले इतनी बेटियों को पढ़ाते नहीं थे, अब आपके हिमाचल में बेटियां नौकरी करती हैं?
जी बिल्कुल, नौकरियां भी करती हैं और हर विभाग में वो हिस्सा भी अच्छे से ले रही हैं।
क्या बात है, बेटियां हर विभाग में हमारी बेटियां हैं, महिलाएं हैं। अम्मा आप भी खड़ी होइए। तो नाम क्या आपका?
हरी देवी।
हरी देवी।
हाँ।
आज ये हरे भरे खेत देख रही हूँ, इनमें फल लगे हुए हैं, सब्जियां लगी हुई हैं। पहले होती थी
पहले कम होती थी अब ज़्यादा होती।
और अब ये कैसे हुआ?
अब ये जो नई खेती है ना, प्राकृतिक खेती, इससे ज़्यादा ही बढ़ रही है खेती।
क्या बात है, ताली बजाओ भाई। अम्मा प्राकृतिक खेती के बारे में बता रही हैं। अच्छा, अम्मा की उम्र इतनी है, वो कहते हैं ना कि उम्र चाहे कोई भी हो लेकिन जानकारी जरूरी है।
अस्सी साल।
अस्सी साल।
हाँ।
ठीक है, बैठिए, बहुत धन्यवाद जी। नमस्कार, क्या नाम है आपका?
नमस्कार। कला देवी।
कला देवी। कला देवी अब प्राकृतिक खेती कर रही है या फिर कुछ और लगाती है आप?
मैं पहले से गोबरी से डालती हूँ खाद, कम ही डाल।
पहले से कब?
वो जिस टाइम से ये, हाँ उसी टाइम से उन्हीं से सीखा है गोबर डालना, खाद कम डालनी।
अच्छा, आपके दादा परदादा के समय से। जी, तो सही भाव मिल जाता है?
हाँ जी। हाँ जी।
क्या क्या लगाते हैं आप?
मैंने लगाई है, जैसे नार लगाए हैं और सेब भी लगाए हैं थोड़े, पलम भी लगाए।
आपके ये जो अनार सेब पलम जो है ये दिल्ली पहुंचते हैं?
हम यहीं ले जाते मंडियों में।
अच्छा, मंडियों में ले जाते हैं, यहाँ तक ठीक है।
हाँ जी। हाँ जी।
चलिए बैठिए, बहुत धन्यवाद जी। जी आप भी सर खड़े हो जाइए। आपका क्या काम होता है, क्या कार्यभार होता है?
मेरा नाम यादविंदर कुमार है और मैं कृषि विभाग बंजार से आया हूँ और मैं सहायक तकनीकी प्रबंधक हूँ। बीटीएम सर के साथ होता हूँ और हमारा काम यही है प्राकृतिक खेती की जानकारी देना, किसानों को बीज देना, डेमो वगैरह सब कुछ हमारा यही काम है।
तो कैसे पहुंचाते हैं किसानों तक बीज? वो आप तक पहुंचते हैं या आप पहुंचाते हैं?
बीज हमें कुल्लू से आते हैं, फिर हम अपनी गाड़ियों में किसानों को दे देते हैं।
वितरण करते हैं।
हाँ जी, हाँ जी।
पूरी तरह जो अच्छे बीज हैं वही पहुंचते हैं किसानों के पास, क्योंकि बीज बहुत ज़रूरी है।
हाँ जी, हाँ जी। बीज तो अच्छी क्वालिटी का ही बनता है जी, वो कुछ किसानों के पास अपना लोकल भी होता है।
आपने तकनीकी का नाम लिया तो मशीनरी सबसे ज़रूरी है आज की खेती में, तो मशीनरी की अगर ज़रूरत होती है तो कैसे मिलती है इनको?
किसानों को जैसे पहले तो फार्म ऑफलाइन भरना पड़ता था, अब ऑनलाइन सब कुछ हो गया है, तो ऑनलाइन फार्म खुद भरता है और उसके बाद उसको जैसे सब्सिडी जैसे सैंक्शन मिलती है, उसके बाद उसको सब्सिडी मिलती है उसमें। हाँ जी।
ठीक है, बैठिए, बहुत धन्यवाद जी। सर क्या नाम है आपका?
मेरा नाम हुक्म चंद है, मैं यहाँ पे क्लस्टर इंचार्ज हूँ बंजार ब्लॉक में।
हम्म।
जी मैम।
और इस इंचार्ज के साथ साथ क्या क्या काम करना पड़ता है आपको?
मैम क्लस्टर बनाए हैं मैम, ट्रेनिंग देना, एक्सपोजर विजिट करवाना, लोगों को मैम सर्टिफिकेट देना, ऐसा ऐसा काम है मैम।
क्या क्या ट्रेनिंग दी है अब तक आपने?
प्राकृतिक खेती के बारे में मैम।
अच्छा, तो ये जीरो बजट वाली खेती ऐसे अपना रहे हैं किसान?
हाँ जी मैम। हाँ जी मैम, अपना रहे हैं।
अपना रहे हैं, क्योंकि अगर मैं बात इस पंचायत की करूं तो कितने लगभग होंगे गांव?
हाँ जी। मैम पूरी पंचायत करी है मैम, सभी गांव में लोग जुड़े हुए हैं क्लस्टरों में।
हम्म हम्म।
हाँ जी, जोड़ रखा है मैम, बीच बीच में लोग जुड़े हुए हैं मैम जैसे।
अच्छा, पूरी पंचायत को जोड़ रहे हैं आप साथ में।
हाँ जी।
चलिए बैठिए। तो कहता है कि बिना विज्ञान खेती अधूरी है और विज्ञान को साथ लेकर चलना आज के समय की जरूरत भी है। नमस्कार, क्या नाम है आपका?
बीना कुमारी।
अच्छा, बीना कुमारी। तो बीना कुमारी ग्रुप के माध्यम से खेती कर रही है या सिंगल कर रही हैं?
खेती तो वैसे सिंगल कर रहे हैं, ग्रुप के माध्यम से भी जैसे कई बार बीज वगैरह खरीदना हो तो हम अपने ग्रुप से पैसे ले सकते हैं और बीज खरीद सकते हैं, दवाइयाँ ले सकते हैं।
अच्छा, इस ग्रुप का जो आप बात कर रहे हैं स्वयं सहायता समूह की, सेल्फ हेल्प ग्रुप की, इस ग्रुप से महिलाओं को मदद मिल रही है?
हाँ जी, मिलती है।
ये कितना फायदा पहुंचा रहा है ग्रुप आप लोगों को?
ये जैसे हम लोग पैसा इकट्ठा करके बैंक में रखते हैं तो महिलाओं को भी अगर ज़रूरत हो तो वो ले सकती है और ब्याज पे लेते हैं, ब्याज देते हैं।
सरकार मदद कर रही है किसानों की?
हाँ जी, सरकार ने भी मदद की।
जी।
हाँ जी।
और विज्ञान ने,
विज्ञान ने भी, अधिकारियों ने भी।
अधिकारियों ने, विभाग ने?
हाँ जी।
अच्छा, बिना विभाग बिना जानकारी खेती करना आसान है?
मुश्किल है।
मुश्किल है।
हाँ जी।
क्या बात है, जानकार है आप, बैठ जाइए। बिना विज्ञान बिना जानकारी हर काम अधूरा होता है और कहता है कि अधूरी जानकारी कहीं ना कहीं नुकसान कर सकती है। पूरी जानकारी के साथ आप खेती कीजिए। अनीता जी की तरह आप भी कई अवार्ड ले सकती हैं। अनीता जी की तरह आप पूरे पंचायत में नहीं पूरे भारत में अपना नाम रोशन कर सकती हैं। इन्होंने प्राकृतिक खेती के माध्यम से अपने आप को आज आत्मनिर्भर बनाया है। तो चलिए, आज आत्मनिर्भरता की तस्वीर हिमाचल प्रदेश से प्राकृतिक खेती की बात कर रहे हैं, क्योंकि हम सबका एक संकल्प है, हर किसान को हर घर को प्राकृतिक खेती करवाना है, क्योंकि हम सबको मिलकर इस काम को पूरा करना है। तो चलिए इजाजत दीजिए, ये कार्यक्रम आप टीवी पर नहीं देख पाए तो यूट्यूब के माध्यम से भी देख सकते हैं। नमस्कार।